हेलो एवरीवन वैलकूम अगें टू लंडरे दितीमन आज हम करेंगे क्लास 6 का चैप्टर नमबर 10 लोग संस्कृति एवं कला तो आप लोगों ने चैप्टर पढ़ लिया है और जिसने नहीं पढ़ा है कोई बात नहीं यहां पर हम कुश्चन आंसर के थूँ पूरा चैप् करेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं आप लोग राजस्तान में किसी भी एक्जाम के त्यारी करो वहां आपका राजस्तान जीके जो है पूछा ही जाता है अब जो ऐसा हो गया है कि अब हर एक्जाम में राजस्तान जीके का जो पार्ट है वो बहुत जादा जोड़ दिय तो आप लोग इन चीजों से नहीं बच सकते हो, आपको ये पढ़ना ही पढ़ेगा, चाहे आप 1st grade की त्यारी करें, 2nd grade की करें, RAS की करें, किसी की भी करें, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, question 1 देखिए, पूर्वी राजिस्थानी भासा की प्रतिनिधी बोली कितनी हैं? तो यहां पूर्वी राजिस्थानी भासा की चार प्रतिनिधी बोलियां हैं, डूडारी, जिसे जैपुरी कहते हैं, खाडोती, मेवाती और अहीरवाती, लोकनाटे शाली में आते हैं, ख्याल, हैला, गवरी, तमासा, तुर्रा, कलंगी, राजधारी, दंगल, स्वांग, न का आंसर होना चाहिए, लोकनाटे शैली में आता है, हैला, नेक्स्ट देखिए, थर्ड कुशन, पक्षमी राजिस्थान की प्रतिनिधी बोलियां कौन-कौन सी हैं, पूर्वी राजिस्थान की चार बोलियां हमने देखी थी, जैपुरी, हाडोती, मेवाती और अहीरवात वहीं पर पक्षमी राजिस्थानी भासा की देखिए, मारवाडी, मेवाडी, बागडी और सेखावाती नेक्स्ट कुश्चन जलिए, कुश्चन 4 है, राजिस्थान में गंगोर का त्योहार कब मनाया जाता है? तो राजिस्थान में गंगोर का त्योहार जो है, मनाया जाता है, चैत्र सुक्ल तृत्तिय से प्रारंब हो जाता है गंगोर के त्योहार में गंवा गौर सब्द किसके सूचक है तो यह शिव और पार्वती के सूचक है गंड का अर्थ है शिव और गौर का अर्थ है पार्वती सावन के महिने में मनाया जाने वाला प्रमुक त्योहार कौन सा है तो वह है तीज का त्योहार जो की श्रावन के महिने में मनाया जाता है नेक्स्ट देखिए कुष्ण सेवन है भादो महा की कृष्ण पक्ष की तीज को किस नाम से जाना जाता है भादो महा की कृष्ण पक्ष की तीज को हम किस नाम से जानते हैं तो इसे हम जानते हैं कजली तीज और सातुरी तीज के नाम से नेक्स्ट देखिए question 8 है होली के आठवे दिन कौन सा त्योहार मनाया जाता है होली के आठवे दिन कौन सा त्योहार मनाया जाता है तो वह हम मनाते हैं सीतला अस्टमी चैत्र कृष्ण अस्टमी को यह मनाया जाता है जैपुर में सीतला माता का मंदिर कहां इस्तित है? तो देखिए एक जैपुर में सीतला माता का मंदिर है और एक उधैपुर में भी है तो यहां जैपुर में पूचा है सीतला माता का मंदिर कहां है? सील की डूंगरी पर उद्यपुर में सीतला माता का प्रमुक मंदिर कौन सा है तो यह है बल्लव नगर कस्वे में ठीक है याद रखना है जैपुर के पास में चाक्सु की सील की डूंगरी है और उद्यपुर के बल्लव नगर कस्वे में सीतला माता का मंदिर का मेला लगता है पुस्कर मेले का आयोजन कब और कहां किया जाता है तो यह कार्टिक पुर्णिमा को अजमेर में किया जाता है केला माता के मेले को सवाई माधोपूर में क्या कहा जाता है तो इसे हम लखी मेला के नाम से भी जानते हैं और यह मेला चैत्र सुकल अस्टमी को भरता है केला देवी का मेला आयोजित होता है तो यह चैत्र कृष्न द्वादसी से और चैत्र सुकल द्वादसी तक ठीक है महावीर जी का मेला है वह सवाई माधपुर्जिले में लगता है और यह चैत्र सुकल एकादसी से लेकर वैसाख कृष्ण दुतिया तक, भरता है और महावीर जी का मेला जो है, जो की 24 वे जैन तीट कर महावी स्वामि जो है उनके नाम से ही ये मेला लगता है। महावीर जी की मूर्ती का रंग कैसा है? पूछा जा सकता है एक्जाम में? बहुत ही बारीक प्रश्ण है यह है महावीर जी की मूर्ती का रंग कैसा है? तो यह लाल रंग का है हर्याली अमावस्ट की जो मेला है उसकी सुरवात किसके शाशनकाल से हुई थी तो यह महाराणा फते सिंग के साशनकाल में अठारा सो निन्यानवे में उदैपुर में हुई थी अगला है ख्वाजा मुईनुद्दिन चिस्ती जो है भारत आये थे? तो ये कहां से आये थे? ये इरान से आये थे और इन्हें हम गरीव नवाज के नाम से जानते हैं नेक्स्ट देखिए ख्वाजा साहब का उर्स या ख्वाजा साहब का जो मेला है वह कब और कहां लगता है तो यह मेला लगता है अजमेर में रजव महा की एक से छटी तारीख तक लगता है तो याद रखना है ख्वाजा साहब का उर्स कब लगता है रजव महा की एक से छे त अजमेर में लगता है। माही, सोम, जाखम, नदी के संगम पर होता है बीकानेर के शाष्कों की अदिस्ठाती माता कौन सी हैं? तो वो है करनी माता खाटू शाम जी का मेला कब और कहां आयोजित किया जाता है? तो खाटू शाम जी का मेला वह लगता है फागुन के सुकल पक्ष की दसमी से द्वादसी तक और कहां लगता है सीकर जिले में लगता है बाबा राम देव का मेला कब और कहां आयोजित किया जाता है? है आयुजित होता है डुंगरपूर जिले के सांग वाड़ा तहसील में लगता है कलिया कोट उर्स किसकी मजार पर होता है तो यह उर्स जो है वह है फक्रुद्दीन मौला की मजार पर होता है किस मजार को मजार ए फक्री कहा जाता है तो यह फक्रुद्दीन जो मौला की मजार है इसको कहते हैं मजार ए फक्री याद रखना है मजार ए फक्री किसे कहा जाता है फक्रुद्दीन मौला की मजार को दाउदी बहुरा समाज की आस्था का सबसे बड़ा केंदर है गल्या कोट नेक्स्ट देखिए तो देखिए जितने भी आप लोगों के मेले त्योहार थे जो भी इस चैप्टर में थे सभी यहां पर आ चुके हैं आपने 28 में से कितनों का आंसर जो है वह लगाया है वो आपको खुद सोचना है कि हमने इस चैप्टर को कितने अच्छे से बारीकी से पढ़ा और हमने 28 में से कितने कोशन का आंसर सही दिया है ठीक है और जिन बच्चों ने चैप्टर नहीं भी पढ़ा है तो वो इन कोशन को बारवार रिवाइज करिए बारवार वीडियो सुनिए जिससे कि आपको ये चीज़ें याद हो जाएं क्लास 6 है फिर भी आप लोगों को सभी प्रशनों के आंसर नहीं आते होंगे अग्ड़ाएवगाँ